हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlogs में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होगे। तो यहाँ तो भाई सच में पंडित की बेटी को तो लगता है शौक चढ़ा है, हर घर से सबको बुलाओ और बुला के फैसला करो। मतलब ये एक अच्छा टाइम पास खोज के रखी है कि खाली फैसला करना है, फैसला करना है। गुनगुन जो उसकी ननद लगती है उसके संग बैठ के उससे फैसला नहीं हो पा रहा है तो राधिका तक को बुला ली है। अरे भाई राधिका तो दूसरे की घर की है, तुमको उसको बुलाने का क्या मतलब बनता है। और यहाँ पे इसकी बड़ी बड़ी बातें सुनो फ्रेंड्स कि ये अगर अपना घर नहीं बसा पाई तो इन दोनों का घर भी तोड़ के रखेगी, इनका घर भी नहीं बसाने देगी। अरे भाई तुम इनका घर से तुमको क्या मतलब है? तुम्हारा पति जो तुमसे शादी किया वो अभी मुकर जा रहा है, वो अगर भी बोल रहा है कि मैं तुमसे शादी नहीं किया हूँ, तुम अपने रास्ते जाओ मैं अपने रास्ते जाऊँ, तो इसमें ना गुनगुन की क्या गलती और राधिका की क्या गलती। तुम्हारे पापा ने समर को किडनैप किया था तो समर को छुड़ाने के उसमें अंकित ने तुमसे शादी कर ली, तो इसमें तुम राधिका और गुनगुन को इतना क्यों वो कर रही हो और इन दोनों के तुम डिवोर्स कैसे कराओगी? तुम जो इतना बड़ी बड़ी बातें हाँक रही हो कि मैं तुम दोनों का घर नहीं बसने दूंगी, तुम दोनों का मैं डिवोर्स करा दूंगी, तो कहाँ से डिवोर्स कराओगी? दोनों का कैसे तुम घर बर्बाद करोगी? ये भी बता देती, हम भी सुनते भाई कि घर कैसे बर्बाद करते हैं, क्या करके बर्बाद करते हैं, क्योंकि तुम्हारे से तो ना ध्रुव का कोई लिंकअप है ना समर का कोई लिंकअप है। तुमको तो हर एक इंसान में इंटरेस्ट है, पंडित की बेटी से मैं कह रही हूँ, हर एक इंसान में इंटरेस्ट है, ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसमें तुमको इंटरेस्ट ना हो, खासकर जेंट्स। और यहाँ पे प्रॉपर्टी, तुमको तो प्रॉपर्टी भी चाहिए, तुम अंकित के संग इसे रहना चाहती हो ना क्योंकि उसका प्रॉपर्टी तुमको मिल जाए। तो ये चीज़ देखो, तुम्हारे लिए अंकित कितना अच्छा है ये अंकित खुद भी जानता है, और तुम बाप बेटी को अंकित ही ठीक कर सकता है, ना कि और कोई इंसान, क्योंकि तुम जैसी हो तुम्हारे पापा भी वैसे ही है। तुम दोनों सिर्फ प्रॉपर्टी के भूखे हो और कुछ नहीं। प्रॉपर्टी मिल जाए तो भाड़ में जाए अंकित भी, अंकित को भी तुम नहीं देखोगी। और यहाँ फैसला करने बैठी हो तो यहाँ तो फ्रेंड्स राधिका को भी बुला लिए कि सब मिल के मेरे लिए फैसला करो, मेरे हित में बोलो, और अगर जो मेरे हित में नहीं बोला, मेरा घर नहीं बसने बसा सका तो भाई तब तो ले लो भाई, खुली चैलेंज कर रही है कि मैं तुम्हारे घर को बर्बाद कर दूंगी। तो ऐसे भी इंसान होते हैं जो ज़बरदस्ती का दूसरे के ऊपर हावी हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है और अंकित आता है फिर क्या तमाशा यहाँ जारी रहता है। तो जिसको आज का vlog अच्छा लगा हो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल में नए प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।